दोस्तों, श्रीलंका से तीन शून्य से टी ट्वेंटी सीरीज जीतने के बाद टीम इंडिया के लिए आयी बुरी खबर। टी ट्वेंटी सीरीज जीतने के बाद टीम इंडिया के दिग्गज खिलाड़ी के निधन से टीम इंडिया के सभी खिलाड़ी फूट फूट कर रोने लगे। तीन शून्य से टी ट्वेंटी सीरीज जीतने के बाद इस दिग्गज खिलाड़ी के निधन से पूरा क्रिकेट जगत सदमे में है। जी हां दोस्तों, आखिरकार कौन है वह खिलाड़ी, जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहे। दोस्तों, आपको बता दें कि इस मुकाबले में श्रीलंका ने टॉस जीतकर गेंदबाजी चुनी और उनका यह फैसला काफी सही साबित हुआ, क्योंकि पावर प्ले में ही उनके गेंदबाजों ने भारत के चार बल्लेबाजों को महज तीस रन के स्कोर पर पवेलियन भेज दिया था। लेकिन भारत ने अंत में नौ विकेट खोकर श्रीलंका को एक सौ अड़तीस रनों का टारगेट दिया। आपको बता दें कि इस टारगेट को चेज करने उतरे श्रीलंका के बल्लेबाजों ने काफी शानदार शुरुआत की। ऐसा लग रहा था कि श्रीलंका एक तरफा इस मुकाबले को जीत जाएगी, क्योंकि श्रीलंका को बारह गेंदों में जीत के लिए महज नौ रन चाहिए थे। लेकिन यही से कुछ ऐसा चमत्कार हुआ कि मुकाबला पूरी तरह से भारत की तरफ चला गया। दरअसल उन्नीसवां ओवर फेंकने आए rinku singh ने पहली ही गेंद पर कुशल परेरा को कैच आउट करके मैच में जान फूंक दी और उसके बाद पांचवी गेंद पर भी उन्होंने एक और विकेट लेकर सनसनी मचा दी। इस ओवर में उन्होंने केवल छह रन दिए। अब अंतिम छह गेंद में श्रीलंका को छह रन चाहिए थे और अंतिम ओवर में suryakumar yadav ने भी दो विकेट छटकाकर मुकाबला सुपर ओवर तक पहुंचा दिया और सुपर ओवर में वॉशिंगटन सुंदर ने गेंदबाजी से कमाल कर दिया। सुपर ओवर में छह गेंद होती है, लेकिन वॉशिंगटन सुंदर ने इस ओवर को तीन गेंद में ही खत्म कर दिया, क्योंकि वॉशिंगटन सुंदर ने पहले तो वाइड बॉल फेंकी, फिर पहली गेंद पर एक रन दिया, लेकिन दूसरी और तीसरी गेंद पर उन्होंने बैक टू बैक विकेट लेकर ओवर ही खत्म कर दिया। श्रीलंका ने सुपर ओवर में सिर्फ दो रन ही बनाए और भारत को जीत के लिए तीन रन चाहिए थे, लेकिन suryakumar yadav ने पहली ही गेंद पर चौका लगाकर बड़ी ही आसानी से भारत को यह मैच जिता दिया और इस जीत के साथ ही टीम इंडिया ने तीन शून्य से इस सीरीज को अपने नाम कर लिया। वहीं टी ट्वेंटी सीरीज जीतने के बाद टीम इंडिया के लिए एक बहुत ही बुरी खबर आई है, जिसने पूरे क्रिकेट जगत को रोने पर मजबूर कर दिया है। जी हां दोस्तों, अपनी घातक गेंदबाजी से लोगों के दिलों पर राज करने वाले भारतीय क्रिकेटर के निधन ने पूरे क्रिकेट जगत को हिलाकर रख दिया। बता दें कि पचपन वर्ष की उम्र में बेहतरीन तेज गेंदबाज डेविड जॉनसन का आकस्मिक निधन हो गया। आपको बता दें कि डेविड जॉनसन ने उन्नीस सौ नब्बे के दशक के मध्य में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारत का प्रतिनिधित्व किया। जॉनसन ने अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत के लिए टेस्ट क्रिकेट में डेब्यू किया। जॉनसन के करियर का सबसे शानदार पल ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट मैच के दौरान एक सौ सत्तावन दशमलव आठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से गेंदबाजी करना था। डेविड जॉनसन ने रणजी ट्रॉफी सत्र में केरल के खिलाफ एक सौ बावन रन देकर 10 विकेट लेकर अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया, जिसने उन्हें राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाई। प्रथम श्रेणी क्रिकेट में उन्होंने उनतालीस मैचों में 125 विकेट लिए। वह एक निचले क्रम के बल्लेबाज थे, जिनके नाम प्रथम श्रेणी क्रिकेट में एक शतक भी था, जिसके चलते डेविड जॉनसन किसी पहचान के मोहताज नहीं थे। डेविड जॉनसन के निधन से भारतीय टीम को बहुत गहरा सदमा लगा है, क्योंकि भारत का एक दिग्गज तेज गेंदबाज 55 वर्ष की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह गया। दोस्तों, डेविड जॉनसन जैसे होनहार क्रिकेटर के आत्मा की शांति के लिए comment में ओम शांति जरूर लिखें।